हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका आज के current affair analysis लेक्चर में, जिसमें Indian Express, PIB and other sources से ली गई न्यूज़ को होलिस्टिकली एनालाइज किया जाएगा। आपके मेंस, आपके prelims, mains and interview को ध्यान में रखते हुए ये लेक्चर आपके UPSC and state PCS exams के लिए उपयोगी साबित होगा। लेक्चर से रिलेटेड वैल्यू एडिशन के पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। वहाँ जाना है, ज्वाइन करना है channel daily current affair की पीडीएफ्स के लिए। स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर भी एक मोटिवेशन कोट से। छोटी चीज़ों में छोटी चीज़ों में वफादार रहिए, क्योंकि इन्हीं में आपकी शक्ति निहित है। अब यहाँ पे छोटी चीज़ें क्या हैं? आपके छोटे छोटे डेली के टास्क, ठीक है, वो अकॉम्प्लिश करने ज़रूरी है, वो कंप्लीट करने ज़रूरी है, गोल अपने आप मिल जाएगा। मैं महिमा मिश्रा प्रेजेंट करती हूँ आज का Indian Express newspaper analysis. Index देखते हैं क्या पढ़ना है और क्यों पढ़ना है। PM unveils project in Lakshadweep, ठीक है, ये लक्षद्वीप के बारे में ये न्यूज़ में है, तो इसकी ज्योग्राफी पढ़नी इंपॉर्टेंट है। ये आपके प्रीलिम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है एंड यूपीपीसीएस का जो अभी R O A R O exam आ रहा है उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट ने गाइडलाइंस दी हैं कोर्ट को अबाउट पब्लिक ऑफिशियल्स कि आप उन्हें ह्यूमिलिएट नहीं कर सकते, समन नहीं कर सकते, ठीक है। फर्स्ट बारी में तो आप समन नहीं कर सकते, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने बोला है हाई कोर्ट को, ठीक है। अब ये इसे समझेंगे कि आखिर सुप्रीम कोर्ट कहना क्या चाहती है, ठीक है। इंडियन साइंस कांग्रेस न्यूज़ में है कि ये इस बार नहीं हेल्ड की जाएगी। इंडियन साइंस कांग्रेस ये कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं है, ये साइंस की एक ऑर्गेनाइजेशन है, एक ऑर्गेनाइजेशन है जहाँ पे साइंस से जुड़े हुए एक्सपर्ट, साइंटिस्ट एंड पर्सनालिटीज़ आती हैं, मीट करती हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे साइबर किडनैपिंग। चाइना में एक सेवनटीन ईयर ओल्ड की साइबर किडनैपिंग हुई है, वो देखेंगे। इसमें बताया गया है कि साइबर किडनैपिंग आखिर है क्या, ये एक न्यू इमर्जिंग टर्म है, तो पढ़ लेना इम्पॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखेंगे रीसेट द ग्रोथ प्रायोरिटी, ये आपके GS paper 3 के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, नहीं छोड़ना है किसी भी हालत में, ठीक है। वीवीपैट से रिलेटेड फ्रेश डिबेट भी यहाँ पे दी गई है कि अब जो इंडिया ब्लॉक है, राइट, वो जो इंडिया अलायंस है वो चाहता है कि वो इलेक्शन कमीशन से मीटिंग करे और वो वीवीपैट के बारे में डिस्कस करे। वीवीपैट से रिलेटेड कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे इम्पॉर्टेंट हो जाती है आपके प्रीलिम्स के लिए and you and R O A R O के लिए, ठीक है। अब इससे रिलेटेड जो भी मेंस की चीज़, जो भी मेंस की चीज़ें हैं वो आप मेंस में लिखेंगे, ठीक है। ऐसे ही करते हैं न्यूज़पेपर का एनालिसिस कि आप मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से एंड इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखें कि क्या इंपॉर्टेंट है, वरना न्यूज़पेपर एनालिसिस सब करते हैं, बस आपका तरीका क्या है वो ज़्यादा मैटर करता है।
ठीक है, स्टार्ट करते हैं पहली न्यूज़ से। <clears throat> PM unveils project worth one thousand one fifty crore in Lakshadweep. ठीक है, लक्षद्वीप क्या है? एक मुस्लिम डोमिनेटेड एरिया है। लक्षद्वीप कोराल एरिया है, राइट। ये ज्योग्राफी का बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट है, कोराल रीफ कैसे बनती है। ठीक है, कवरिंग टेक्नोलॉजी, ये जो uh, ये जो प्रोजेक्ट है ये ये टेक्नोलॉजी के एरिया को कवर करता है, energy, water resources, health care and education sector. Modi ji ने यहाँ पे मलयालम में क्या कहा है? कुंदुम कुंदुम बंगलम, ठीक है, कुंदुम बंगल आ, मतलब बंगलगल, ठीक है, ये बोला है फैमिली मेम्बर, ठीक है, कि लक्षद्वीप हमारा फैमिली मेम्बर है। अब यहाँ पे टूरिज़्म एक अट्रैक्शन है लक्षद्वीप, राइट। वहाँ पे काफ़ी सारे एटोल्स एंड फ्रिंज रीफ्स मिलेंगी एंड एक वो एक टूरिस्ट का अट्रैक्शन है, एक टूरिस्ट डेस्टिनेशन है, उसे बढ़ावा देने की बात यहाँ पे कह रहे हैं पीएम मोदी कि अगर आप एक बार लक्षद्वीप को देख लेंगे तो दुनिया में जितने भी टूरिस्ट डेस्टिनेशंस हैं वो आपको फीके लगेंगे, पेल लगेंगे। ठीक है, यहाँ पे स्वदेश दर्शन स्कीम के तहत पीएम मोदी ने कहा है कि हम ज़्यादा फोकस कर रहे हैं लक्षद्वीप पे। ठीक है, मोदी जी ने क्या किया है? Modi handed over laptops to student. Laptop scheme के तहत वहाँ के बच्चों को लैपटॉप बांटे गए हैं और साइकिल, बाईसाइकिल दी गई है अंडर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के तहत। ठीक है, किसान क्रेडिट कार्ड भी दिए गए हैं फार्मर्स को एंड फिशरमैन को। ठीक है, ये अब पढ़ेंगे हम लक्षद्वीप के बारे में। लक्षद्वीप अरेबियन सी में है, थ्री मेन एरियाज हैं वहाँ पे, three main type of islands हैं। ठीक है, पहला है अंजुम अमिनडीवी आइलैंड। ठीक है, ये इम्पॉर्टेंट है। ठीक है, इसके अंदर बहुत सारे छोटे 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 आइलैंड्स आते हैं। ठीक है, ये वाला इम्पॉर्टेंट है, ऊपर ऊपर से याद रखना। नेक्स्ट है लक्कदीप आइलैंड, ये यहाँ पे जो कावरत्ती है वो यहाँ पे इस्टेब्लिश्ड है। मिनिकॉय आइलैंड भी, मतलब ये तीन आपको आइलैंड याद रखने हैं कि ये लक्षद्वीप में पाए जाते हैं। ये इंडियन ज्योग्राफी का बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट है। ठीक है, at present these islands are collectively known as Lakshadweep. A group of 25 small islands है। ठीक है, ये केरला कोस्ट से अबाउट साउथ वेस्ट की डायरेक्शन में जाता है और 200 टू 500 किलोमीटर्स की दूरी पे है। ठीक है, केरला कोस्ट से। अमिनडीवी आइलैंड क्या है? नॉर्दर्न मोस्ट है। ठीक है, और मिनिकॉय आइलैंड ये सदर्न मोस्ट है। ठीक है, चीज़ें याद रखनी है। ये फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन जब आती है तो वहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना कि पहले अमिनडीवी पड़ेगा या मिनिकॉय पड़ेगा।
ठीक है, ये जो टाइनी आइलैंड्स हैं ये कोरल ओरिजिन के हैं। कोरल ओरिजिन आपको मैंने कोरल रीफ मैंने काफ़ी बार पढ़ाया है। कोरल्स क्या होते हैं? एक जीव जंतु होते हैं, ठीक है, जिनके ऊपर ज़ोज़ेंथले जो एल्गी आके क्या करती है, रिसाइड करती है। ज़ोज़ेंथले एल्गी क्या करती है, उन्हें खाना देती है कोरल्स को, और एल्गी को रहने का एक घर मिल जाता है जो उन्हें कोरल देता है। इसे कहते हैं सिम्बायोटिक रिलेशनशिप। ठीक है, अब क्या होता है, धीरे धीरे ना कोरल्स एक, एक लेयर छोड़ जाते हैं, एक हार्ड लेयर होती है वो, उसे कहते हैं पॉलिप्स। ठीक है, जैसे कि कोरल की ये वाली जनरेशन थी, इन्होंने एक लेयर यहाँ पे छोड़ दी, कौन सी, पॉलिप। अब पॉलिप के ऊपर दूसरे वाले कोरल्स रहने आ गए, इन्होंने भी एक लेयर छोड़ी यहाँ पे पॉलिप्स। ठीक है, अब ये क्या होगा, ये धीरे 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 ऊपर आता रहता है और समुद्र से ऊपर आ जाता है ऐसे करके। ठीक है, तो यहाँ पे आइलैंड्स देखने को मिलते हैं जिन्हें कहते हैं हम कोरल आइलैंड्स। ठीक है, यहाँ पे फ्रिंजिंग रीफ्स भी देखने को मिलती हैं। लक्षद्वीप मलयालम में कहते हैं वन लाख आइलैंड। ठीक है, वन लाख आइलैंड। और मलयालम यहाँ की official as well as widely spoken native language है। ठीक है, लक्षद्वीप की ऑफिशियल लैंग्वेज कौन सी है, मलयालम। ठीक है, केरला के पास है, ये बात ध्यान रखनी है। फिशिंग क्या है, यहाँ की मोस्ट इम्पॉर्टेंट इंडस्ट्री है। ठीक है, एंटायर लक्षद्वीप किससे बना है, कोरल डिपॉजिट से। कैसे बना है वो मैंने अभी आपको बताया। रीयूनियन हॉटस्पॉट वोल्केनिज्म का एक पार्ट है। ठीक है, रीयूनियन हॉटस्पॉट मैंने आपको बताया था कि जब इंडिया गोंडवाना लैंड से यूरेशिया की तरफ जा रहा था तो क्या हुआ था, बीच, बीच वाले रास्ते में रीयूनियन हॉटस्पॉट आ गया, जिसने काफ़ी वोल्केनोज हमारे इंडिया में क्रिएट किए, जिस वजह से आज हमें डेक्कन प्लेट्यू देखने को मिलता है, राइट। जिस वजह से वेस्टर्न, जो मतलब वेस्टर्न घाट है वो काफ़ी राइज है, मतलब काफ़ी बड़ा है as compare to eastern Ghat. ठीक है, और इसी की वजह से जो वेस्टर्न कॉन्टिनेंटल शेल्फ है वो काफ़ी ब्रॉड है। ये वाला कॉन्सेप्ट मैंने आपको अच्छे से समझाया है कि वेस्टर्न कॉन्टिनेंटल शेल्फ इतनी ब्रॉड क्यों है, क्योंकि वो रीयूनियन हॉटस्पॉट के उसमें पकड़ में आ गई थी। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखनी है, बहुत छोटा कॉन्सेप्ट है। एट डिग्री चैनल, ठीक है, सेपरेट करता है islands of Minicoy and Maldives. ठीक है, नाइन डिग्री चैनल किसे सेपरेट करता है, Minicoy from the main Lakshadweep archipelago. वो आर्किपेलागो मैंने आपको अभी बताया जो वोल्केनिक एक्शंस के थ्रू आए। ठीक है, यहाँ पे कोरल्स, मतलब कोरल्स भी मिलते हैं एंड वोल्केनिक एक्शंस के थ्रू भी यहाँ पे आइलैंड्स देखने को मिलते हैं।
ठीक है, अब यहाँ पे ऐसे ध्यान रखना है, मैंने इसे याद किया है कि ये हो गया टेन डिग्री चैनल, ये हो गया नाइन डिग्री चैनल, ये हो गया एट डिग्री चैनल। ठीक है, जो टेन डिग्री चैनल है यहाँ पे बीच में हो गया इंडिया। ठीक है, जो टेन डिग्री चैनल है वो सेपरेट कर रहा है अंडमान फ्रॉम निकोबार, राइट। ये आपको रिवर्स में चलना है, ठीक है, उल्टा चलना है। नाइन डिग्री चैनल में आप देखेंगे मिनिकॉय एंड लक्षद्वीप को सेपरेट कर रहा है नाइन डिग्री चैनल। चैनल क्या होता है, एक छोटी सी वाटर बॉडी होती है जो टू वाटर बॉडीज़ को कनेक्ट करती है या दो ए, दो बड़े एरियाज़ को कनेक्ट करती है, ठीक है, वो चैनल होता है। नेक्स्ट यहाँ पे आप देखेंगे एट चैनल, ये मिनिकॉय को सेपरेट करता है किससे, मालदीव से। ठीक है, ये चीज़ें ध्यान रखनी है इंडियन ज्योग्राफी के टाइम, ये बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट होते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट देखेंगे S C guidelines for court, do not summon government officials as a first resort. यहाँ पे इलाहाबाद हाई कोर्ट को सुप्रीम कोर्ट ने फटकार लगाई है कि आप ऑफिशियल्स को, पब्लिक सर्वेंट्स को, ऑफिशियल्स को आप क्या करें, पहले बारी में समन ना करें, उन्हें ह्यूमिलिएट ना करें। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने इसके प्रति सतर्क किया है, रूटीनली सम, अ, स-, वो, अ, मतलब summoning and humiliating government officials. ठीक है, उन्होंने एक इलाबोरेट सेट ऑफ गाइडलाइंस दी है कि एक इन्वायरमेंट ऑफ ट्रस्ट, एक इन्वायरमेंट ऑफ रिस्पेक्ट क्रिएट करना है टुवर्ड्स पब्लिक ऑफिशियल्स। ठीक है, Allahabad high court under which senior Uttar Pradesh government officials were taken into custody. ठीक है, इलाहाबाद का मतलब हाई कोर्ट के ऑर्डर से क्या हुआ था, जो सीनियर ऑफिशियल्स थे उत्तर प्रदेश के, उन्हें कस्टडी में ले लिया गया। Faced bailable warrants all over the notification of rules of on domestic helps for former high court जजेस। ठीक है, अब यहाँ पे क्या बोला है कोर्ट ने कि, अम, सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला है कि जो कोर्ट्स हैं, राइट, जो हायर कोर्ट है, जो डील करते हैं इन केसेस से, उन्हें रिफ्रेन करना चाहिए from passing remarks that can humiliate government officials. जो ह्यूमिलिएट कर सकते हैं गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को, उनकी डिग्निटी को हार्म करते हैं, ऐसे रिमार्क्स, ऐसे कमेंट्स से बचना चाहिए। ठीक है, उनकी अपीयरेंस पे, एजुकेशन पे एंड सोशल स्टैंडिंग पे कमेंट्स नहीं किया जाएगा जब तक बहुत ज़रूरी नहीं होगा। ठीक है, यहाँ पे court must cultivate an environment of respect and professionalism. ये मैंने इसीलिए हाईलाइट किया है क्योंकि ये आपके gs paper 4 के लिए इम्पॉर्टेंट है। ठीक है, ये चीज़ें ध्यान रखनी है। डेली का Newspaper Analysis इम्पॉर्टेंट है।
यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने क्या क्या बोला है? Chief Justice did not have competence to frame rules under Article 229 of the Constitution. ठीक है, यहाँ पे 229 आर्टिकल क्या है कि बेसिकली जो जजेस होते हैं और जो, जो वहाँ के, जो, जो वहाँ का स्टाफ होता है ना हाई कोर्ट का, वो उन्हें अपॉइंटमेंट मतलब अपॉइंट कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट कह रहे हैं कि इस आर्टिकल के तहत वो लोग पब्लिक ऑफिशियल्स पे नहीं कर सकते कुछ। ठीक है, While the actions and decisions of public official are subject to judicial review, right, यानी कि जो पब्लिक सर्वेंट्स हैं, जो पब्लिक ऑफिशियल है, सिविल सर्वेंट्स हैं, उनके जो एक्शंस हैं वो जुडिशियल रिव्यू के बियॉन्ड नहीं है। ठीक है, जुडिशियल रिव्यू उन पे हो सकता है, आप उनके एक्शंस को एनालाइज कर सकते हैं। Summoning, uh, officials frequently without just cause is not permissible. ठीक है, यानी कि विदाउट जस्ट कॉज, यानी कि विदाउट एक सही कॉज के, आ, बे-, के, के बिना आप उन्हें समन नहीं कर सकते, उन्हें ह्यूमिलिएट नहीं कर सकते। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट देखेंगे, why has the one hundred ten year old Indian science, Indian Science Congress has been postponed. यहाँ पे क्या ध्यान देना है, यहाँ पे डिबेट नहीं ध्यान देनी है कि क्यों पोस्टपोन्ड हुआ है, राइट। दो ऑर्गेनाइजेशन के बीच में क्या कन्फ्लिक्ट बताया जा रहा है। आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि इंडियन साइंस कांग्रेस है क्या और कब बनी थी। With the history dating back to 1914, Indian Science Congress is a one of its kind event in the country. It brings together scientists and researchers, ठीक है, जो साइंटिस्ट हैं, रिसर्चर्स हैं, उन्हें, अ, साथ में लेके आता है, not just from premier institutions and labor, uh, and laboratories but also science teachers. ठीक है, साइंस टीचर्स भी होते हैं, प्रोफेसर्स भी होते हैं फ्रॉम कॉलेज एंड यूनिवर्सिटीज़। यानी कि इंक्लूसिविटी यहाँ पे देख रहे हैं आप कि, अ, कि सिर्फ लेबोरेटरी एंड साइंटिस्ट जो होते हैं उसे, अ, मतलब उन्हें नहीं बुलाया जाता, बल्कि और लोगों को ही बुलाया जाता है जो, जो साइंस के फील्ड से कनेक्टेड होते हैं। ठीक है, ये एक प्लेटफॉर्म सर्व करता है एक interaction between student and scientific experts and the general matter and the general public on matters related to science. It is a celebration of Indian science that has, has had an illustrious past. Uh, ये पास्ट है, यानी कि यहाँ पे क्या है, सेलिब्रेशन हमने जितने भी अचीव किए हैं ना उनका सेलिब्रेशन है। जैसे कि अगर ये होता तो क्या-क्या बोला जाता, आदित्य एल वन भेजा जा रहा है, राइट, चंद्रयान, अ, थ्री ने क्या किया, सक्सेस पाया।
ठीक है, और भी बायोटेक्नोलॉजीज़ में भी हमने कैंसर से रिलेटेड बताया था मैंने आपको, काफ़ी डेवलपमेंट हुई है बायोटेक्नोलॉजी से भी। तो यहाँ पे क्या है, सेलिब्रेट किया जाता है अचीवमेंट्स को, जनरल पब्लिक को अवेयर किया जाता है अबाउट साइंटिफिक डेवलपमेंट। ठीक है, फर्स्ट जो सेशन हुआ था इंडियन साइंस कांग्रेस का वो हुआ था इन 1914। ठीक है, ये याद रखना है। नेक्स्ट देखेंगे साइबर किडनैपिंग। साइबर एक Chinese exchange student who was a victim of cyber kidnapping has been found in rural Etah unharmed. ठीक है, यानी कि 17 ईयर ओल्ड है, यहाँ पे साइबर किडनैपिंग हुई है उसकी। अब देखेंगे साइबर किडनैपिंग आखिर होती क्या है। पेरेंट्स से मांगे गए थे रिलीज़ करने के लिए या खुद वो बाहर आ जाए, ठीक है, उसके लिए पैसे मांगे थे अबाउट डॉलर्स एटी थाउजेंड। यहाँ पे साइबर किडनैपिंग आखिर होती क्या है? Cyber kidnapping refers to a crime where kidnappers convince, यहाँ पे क्या हो रहा है, कन्विंस किया जा रहा है विक्टिम टू हाइड, छुपने के लिए, and contact their loved ones for ransom. ठीक है, किडनैपिंग के लिए रकम, मोटी रकम मांगने के लिए यहाँ पे वो बच्चा कॉल करेगा, राइट, और जो मतलब रैंसम के लिए कॉल करेगा, और जो यहाँ पे किडनैपर है, ठीक है, जो साइबर के तरीके से जो किडनैप कर रहा है वो भी कॉल करेगा और वो बच्चे से कनेक्टेड रहेगा थ्रू वीडियो कॉल्स। ठीक है, ये ये बात समझ आ रही है, बच्चे को बहला फुसला के या डरा धमका के क्या कन्विंस किया जा रहा है कि आप कहीं पे छुप जाओ। Victim is also made to send pictures that make it look like they are being held captive, यानी कि जो विक्टिम है वो कुछ वो कुछ ऐसी जगह ढूंढेगा या ऐसी जगह पे छुपेगा वहाँ जैसे कि लगे वो पिक्चर्स क्लिक करेगा वहाँ के, ताकि पेरेंट्स को लगे कि वो सच में ही किडनैप हुआ है। ठीक है, these are then shared with the family. ठीक है, फैमिली के साथ शेयर की जाती है। उसके बाद क्या होता है, अब फिर फैमिली के आ, मतलब जो फैमिली होती है वो कहती है कि कुछ मत करो, हम तुम्हें पैसे दे देंगे, तो फिर ये मोटी रकम यहाँ से मांगी जाती है। किडनैपर्स वहाँ पे फिजिकली प्रेजेंट नहीं होते। Monitor the victim online through video call platforms. ठीक है, यहाँ पे ध्यान देना है अवेयरनेस पे। ठीक है, साइबर किडनैपिंग क्या है, एक इमर्जिंग कॉन्सेप्ट है, इसका अब ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ होगा। ठीक है, ये भी एक क्राइम है और जहाँ पे लोगों को लगता है ना कि वो क्राइम करना है तो कोई सा भी वो तरीका अपना लेते हैं, इसीलिए यहाँ पे अवेयरनेस ज़रूरी है। Unlike traditional abductions, virtual kidnappers are not actually kidnapping anyone, यानी कि किडनैपिंग यहाँ पे एक्चुअल में होती नहीं है।
अब आर्टिफिशियल जैसे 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 बढ़ रहा है, इससे रिलेटेड क्राइम्स भी बढ़ रहे हैं, ठीक है। साइबर क्राइम्स ना अपने अंद-, आप अपने, अ, जो सिलेबस है उसके अंदर एक टॉपिक है, ठीक है, तो उससे रिलेटेड ये कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। आप उसमें मेंशन करेंगे कि रीसेंट इंस्टेंस देखा गया है साइबर किडनैपिंग का, <clears throat> ठीक है। Last year an Arizona woman testified in the US Senate about receiving such a call, ठीक है। उन्होंने कॉल पिक करी, उनकी डॉटर में कोई, अ, मतलब उनकी डॉटर की आवाज़ में कोई बात कर रहा था एंड रो रहा था, ठीक है, कि किसी बुरे इंसान ने किडनैप कर लिया है, ठीक है। The man, <clears throat> a man then demanded ransom. Ransom मतलब, अ, मैंने किडनैप कर लिया है, मुझे, अ, अ, फ्री करने के लिए, अ, पैसा दो, मोटी रकम दो, ठीक है, ऐसा उन्होंने रैंसम मांगा। After she cut the call उन्होंने अपनी डॉटर को तुरंत बुलाया और उन्हें पता चला कि वो सेफ है। यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यहाँ पे इस हद तक मिसयूज़ देखा जा सकता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट देखेंगे रीसेट द ग्रोथ प्रायोरिटी। यहाँ पे क्या हो रहा है कि एक बुक है, सबसे पहले तो ये वाला आपको फैक्ट याद रखना है, आपके U P P C S R O exam के लिए, R O A R O exam के लिए इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। A recent book by Raghuram Rajan and Rohit Lamba, Breaking the Mold, Reimaging India's Economic Future. यहाँ पे ये क्या कह रहे हैं कि जैसे इंडिया ने क्या किया, या तो वो एग्रीकल्चर सेक्टर पे डिपेंडेंट है या तो वो सर्विस सेक्टर पे डिपेंडेंट है, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जस्ट 20% कंट्रीब्यूट कर रहा है। इसका मतलब यही है ना कि वो आगे नहीं है हमारे जीडीपी में कंट्रीब्यूट करने के लिए। यहाँ पे जो स्टेप्स बताए गए हैं वो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, आपको लिखने हैं अपने GS paper 3 में। The book ask whether India can grow or developed by prioritizing service sector growth rather than industrial growth. यानी कि बुक कहती है कि क्या इंडिया बढ़ सकता है कि अगर इंडस्ट्रियल ग्रोथ नहीं हुई और हम प्रायोरिटाइज कर रहे हैं सर्विस सेक्टर को। The backdrop to the question is the currently developed economies, ठीक है, जो करेंटली अभी डेवलपिंग या फिर डेवलप्ड इकोनॉमीज़ हैं, जैसे कि चाइना हो गया है। चाइना ने क्या किया, एक, एक ट्रांजिशन लिया from agriculture to manufacturing sector, from manufacturing to service sector, right. और हम क्या कर गए, हमने, अ, जंप कर दिया फ्रॉम एग्रीकल्चर टू सर्विस सीधे।
ठीक है, जो भी more recently industry industrialising ancient economies है, कौन सी? China, Korea and Taiwan. India has had difficulties in expanding the share of manufacturing sector. ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का अभी कितना है कंट्रीब्यूशन? बिलो 20%। ये आपको फैक्ट याद रखना है, ये डाटा याद रखना है, gs paper 3 में कोट करने के लिए काम आएगा। In other words, India appears to be jumping a stage in the development process, going from primarily agrarian to mainly service economy. ठीक है, अब यहाँ पे ऑथर पूछ रहे हैं कि क्या ये सस्टेनेबल है रॉन्ग, एक लॉन्ग रन के लिए। The problem facing India, though may be difficult to solve using a service-led model. India क्या कर रहा है, अराउंड 8 टू 10 मिलियन न्यू वर्कर आ रहे हैं हर साल, न्यू लेबर यहाँ पे ऐड हो रहे हैं इंडिया में, 8 टू 10 मिलियन, जो अब डिकेड में अब इंक्रीज करते ही जाएंगे और इंक्रीज भी कर रहे हैं। Moreover, a majority of these new workers are arriving in the labor market armed with, अब तो हाई स्कूल एंड ग्रेजुएटेड हो रहे हैं, पोस्ट ग्रेजुएटेड हो रहे हैं, बट इसके बावजूद अगर जॉब नहीं प्रोवाइड कर, करा पा रही है इकोनॉमी, तो वो हमारे लिए डेमोग्राफिक डिविडेंड नहीं, हमारे लिए वो डेमोग्राफिक कर्स बन जाएंगे, right. India is currently failing to meet the aspirations of young Indian workers. अब जैसे जैसे स-, अ, मतलब जैसे जैसे समाज शिक्षित होता रहता है ना, वैसे वैसे वो आगे बढ़ने की सोचते रहते हैं, राइट। उनके एस्पिरेशंस हाई होते हैं कि एक हाई पेइंग जॉब चाहिए, राइट। बट इंडिया उनके इस एस्पिरेशन को फुलफिल नहीं कर पा रहा है। अनएम्प्लॉयमेंट रेट अभी कितना है इंडिया का? 8% है, जिसमें से अगर 15 टू 24 इयर्स में देखे जाएं, एज ग्रुप में देखे जाएं, तो वो 40% है। यानी कि कितना एक लार्ज, हमारे यहाँ के लार्ज नंबर ऑफ यूथ क्या है, अनएम्प्लॉयड है। Dealing with this looming employment crisis, ये वाला स्टेप लिख लेना इम्पॉर्टेंट है क्योंकि ये आपके gs paper 3 में काम आएगा। Requires expedited measures to incentivize job creation at a scale by private employers. हमें प्राइवेट एम्प्लॉयर्स को क्या देना चाहिए, इंसेंटिव्स देने चाहिए ताकि वो जॉब्स क्रिएट करें। हम यहाँ पे क्या फोकस कर रहे हैं, production linked incentive scheme, but हमें फोकस करना चाहिए employment linked incentive scheme, right. ये कीवर्ड्स बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर अनएम्प्लॉयमेंट पे क्वेश्चन आता है या इंडिया का मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर अभी भी काफ़ी लो है, उसका कंट्रीब्यूशन काफ़ी लो है, ये आप लिखेंगे, ये चीज़ें आप मेंशन करेंगे कि प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम नहीं चाहिए, हमें एम्प्लॉयमेंट जनरेशन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम चाहिए।
Current service sector in India is very segmented. Its output is primarily high-tech services. High-tech services में इसका आउटपुट होता है जो काफ़ी, अ, लो पेइंग जॉब्स होती हैं इसमें, ठीक है। The problem is India's skill deficit. Skill deficit यानी कि स्किल डेफिशिट का मतलब क्या होता है कि लोगों के पास स्किल्स नहीं है। जिस प्रकार से इकोनॉमी आगे बढ़ रही है, हमारे सर्विस एंड मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर दोनों का कंट्रीब्यूशन चाहिए, उस हिसाब से हमारे यूथ के पास स्किल्स नहीं है, ठीक है। India currently produces about 22 million STEM graduates, post graduates and PhD. Sorry, it is two point two point two million. Okay. It will require sustainable investment in quality of higher education into create a cohort of, uh, adequately skilled workers who can profitably employed in these higher human capital sectors. बात समझ आ रही है यहाँ पे क्या लिखा है? ये कह रहे हैं ऑथर कि इन्वेस्ट करो हायर क्वालिटी में, हायर क्वालिटी एजुकेशन में इन्वेस्ट करो और उन्हें स्किल्स प्रोवाइड करो, उनकी स्किल्स को अपग्रेड करो, अपडेट करो, ठीक है। ये कीवर्ड्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यही डेली का Newspaper Analysis अच्छे से करना ही इम्पॉर्टेंट होता है ताकि आप जो एवरेज एस्पिरेंट है ना उससे ऊपर उठ सकें। If domestic and industrial business do indeed set up production incentives that in India, यानी कि डोमेस्टिक एंड इंडस्ट्री जो, अ, इंटरनेशनल बिजनेस है उसे वो, अ, ये चाहिए कि वो इंडिया में बिजनेस सेटअप करे जिससे हमारी यूथ को भी जॉब्स मिल पाए, ठीक है। उससे क्या होगा, जो भी, अ, थोड़ी बहुत जॉब डेफिशिएंट है वो करेक्ट की जा सकती है, ठीक है। करंट कंपोनेंट क्या है? Assembly based production model, decentralised global chain. वो ऐसा नहीं है कि वो जॉब्स क्रिएट ही कर दे रहा है, ठीक है। India needs to combine the manufacturing and service sector model, ठीक है। हमें दोनों को साथ में लेके चलना है, मैन्युफैक्चरिंग पे भी ध्यान देना है। लैंड एंड लेबर के रेगुलेटरी रिफॉर्म्स चाहिए। इंडिया के डेमोग्राफिक डिविडेंड को अगर नहीं यूटिलाइज किया गया, नहीं स्किल्स प्रोवाइड की गई तो क्या होगा? ये अभी डेमोग्राफिक डिविडेंड हम कह तो रहे हैं बट ये पोटेंशियल है, अगर नहीं रियलाइज़ किया गया, अगर नहीं इसे सही रास्ते पे लगाया गया तो ये डेमोग्राफिक कर्स बन जाएगा, ठीक है। अब डेमोग्राफिक कर्स अगर अनएम्प्लॉयमेंट होती है तो लोग anti social and illicit activities में पार्टिसिपेट करने लग जाएँगे, राइट। जैसे कि आप देखेंगे कि अब पंजाब वगैरह, पंजाब का ड्रग इश्यू आपको पता है, कश्मीर का ड्रग इश्यू आपको पता है, क्राइम्स हैं पता है, राइट। तो ये चीज़ क्या है, ये इसके पीछे अनएम्प्लॉयमेंट भी एक कॉज है। तो अगर उन्हें डेमोग्राफिक कर्स नहीं बनाना है तो उन्हें स्किल्स देनी होंगी, ठीक है, ऐसे आपको इंटरव्यू में भी बोलना है। नेक्स्ट देखेंगे VVPAT and the fresh debate over them. Congress leader Jairam Ramesh ने एक लेटर लिखा है chief election commissioner Rajiv Kumar. अभी करंट में चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है? राजीव कुमार, ये भी ध्यान रखना है, ठीक है। आर ओ ए आर ओ में ऐसे ही छोटे छोटे फैक्चुअल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और आपने और, और अपने UPSC के लिए क्या ध्यान रखना है, इससे रिलेटेड prelims की इंफॉर्मेशन, मेंस की एंड इंटरव्यू की, ठीक है। यहाँ पे ये कह रहे हैं कि हमें एक मीटिंग की अपॉर्चुनिटी, मतलब एक अवसर दे दो, अपॉर्चुनिटी दे दो ताकि हम आपसे मिलें और वीवीपैट के बारे में डिस्कशन करें, ठीक है। हमें क्या चाहिए, हंड्रेड परसेंट वेरिफिकेशन चाहिए वीवी, वीवीपैट स्लिप्स की। हंड्रेड परसेंट वेरिफिकेशन, जितने भी वोट को, वोट की कास्टिंग हुई है उन सारे वोट्स को, अ, क्या गिनना, उन सारी पर्चियों को गिनना। अब देखेंगे वीवीपैट यहाँ पे क्या है, एक पर्ची है, right. Voter verifi-, verifiable paper audit trail, ये इसकी फुल फॉर्म है, ध्यान रखनी है। ये अटैच होती है ballot unit to the EVM, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से ये कनेक्टेड होती है। प्रिंट्स आउट द पेपर, यानी कि जैसे कि वोट कास्ट किया गया तो ये कांच से लगे एक पेपर से ही नि-, अ, निकल जाती है, उसमें इंफॉर्मेशन होती है कि वोट ने के जो, अ, मतलब वोटर ने किसे, किस पॉलिटिकल पार्टी को वोट किया है, ठीक है। तो ये सेवन सेकेंड्स के लिए विजिबल होती है वोटर को, ताकि उसे पता चल जाए कि उसने सही, उसने जो वोट किया है कि, कि क्या वही वोट, अ, हुआ है एक्चुअल में, ठीक है। आइडिया दिया गया था वीवीपैट का इन 2010, फर्स्ट टाइम यूज़ किया गया था इन नोकसिन, नोकसिन असेंबली नागालैंड में, ठीक है, इन 2013। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद रखना है, ठीक है। जनरल इलेक्शंस, जो लोकसभा के जनरल इलेक्शंस होते हैं उसमें 2019 में यूज़ की गई थी, ठीक है। अब यहाँ पे पॉलिटिकल पार्टीज जब उन्हें ईवीएम पे शक होता है ना, जब वो ईवीएम पे क्वेश्चंस उठाते हैं तो यहाँ पे क्या करती है इलेक्शन कमीशन, वीवीपैट्स को काउंट करती है, बट वो सारे काउंट नहीं करती, ठीक है, कभी टेन परसेंट कभी ट्वेंटी परसेंट ऐसे करके काउंट करती है। बट यहाँ पे इंडिया अलायंस कह रही है कि हंड्रेड परसेंट काउंटिंग करो वीवीपैट की।
ठीक है, in Lok Sabha and assembly election so far EC said that 38,156 VVPAT को रैंडमली उठा के चेक किया गया है कि वही वोटिंग है जो जो वोट ने, जो मतलब वोटर ने दी है। ठीक है, not a single case of transfer of vote meant for candidate A to candidate B has been detected. यानी कि ईसीआई कह रहा है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया कह रहा है कि कोई भी ऐसा सिंगल केस नहीं था उस टाइम पे उन 38,000 में कि कोई ऐसा केस हो जो, अ, वोट दिया है ए को बट चला गया बी को, ऐसा कोई केस नहीं हुआ था। ठीक है, तो इसीलिए अगर आप 100% वेरिफिकेशन की, के मतलब काउंटिंग की मांग करते हैं तो आप वही रिग्रेसिव, अ, थॉट है ये आपका। ठीक है, ठीक है, तो यहाँ पे इलेक्शन कमीशन कह रही है कि अगर आप इसकी डिमांड करते हैं तो ये एक रिग्रेसिव थॉट है एंड ये बिल्कुल उसी ज़माने की बात हो रही है कि मैनुअल, अ, कि वो मतलब मैनुअल जो पर्चियाँ होती थी पहले उनकी कोटि, अ, उनकी काउंटिंग करो। ठीक है, यहाँ पे कह रहे हैं कि ऑल वीवीपैट और all VVPATs slip would take time, right. इतनी बड़ी कंट्री है, लोकसभा इलेक्शंस का अगर चेक करना हो तो कितनी सारी वोटिंग होगी, राइट, कितने सारे वीवीपैट्स की स्लिप होती है, उन सब की काउंटिंग क्या होती है, ये इंट्रोड्यूस करेगा पोटेंशियल ऑफ ह्यूमन एरर। ठीक है, ह्यूमन एरर हो सकती है वो काउंटिंग में, इसीलिए यहाँ पे इलेक्शन कमीशन अभी डिनाई कर रहा है। ठीक है, 100% वोटिंग, अ, जो वीवीपैट की काउंटिंग को अभी डिनाई किया जा रहा है। तो ऐसे करते हैं न्यूज़पेपर का एनालिसिस कि आपने एक पर्टिकुलर न्यूज़ पढ़ी और इंपॉर्टेंट चीज़ें उसमें से निकालनी अपने का-, अपने, अ, काम के लिए। आप जो भी एग्ज़ाम दे रहे हो इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है, राइट। आपके एग्ज़ाम में प्रीलिम्स होता है, मेंस होता है, इंटरव्यू होता है, राइट। अब 3 स्टेजेस तो अब ज़्यादातर एग्ज़ाम्स में हो, अ, हो ही रही है। तो ये इन्फो, ये इन्फॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है ताकि आप अपनी प्रिपरेशन को एक डायरेक्शन में अच्छे से ले चलें। लेक्चर में था बस इतना ही, मिलते हैं कल। लेक्चर से रिलेटेड वैल्यू एडिशन के पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर सेंड कर दी जाएगी, जिसके लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी। वहाँ जाना है, ज्वाइन करना है चैनल डेली करंट अफेयर के पीडीएफ्स के लिए। या आपको आज के आज ही नोट कर लेना है ताकि आपके पास खुद के बनाए हुए नोट्स हो जो एग्ज़ाम के 2 दिन पहले भी रिवाइज़ किए जा सकें। ठीक है, पीडीएफ ये आज खुलनी चाहिए, आज ही बंद हो जानी चाहिए, क्योंकि आपको पीडीएफ्स के पीछे नहीं भागना है, अपने खुद के बनाए हुए नोट्स पे रिलाई और ये रिलाई करना है एंड उसी का आपको बार-बार रिवीजन करना है। ठीक है, इतना आपको ध्यान रखना है कि खुद के नोट्स बनाएं और रिवाइज़ करें। तो मिलते हैं कल। Thanks for watching, thank you so much.